एक और बड़ी खबर आपको बता दें कि प्रेम प्रकाश को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पूजा सिंघल के यहां छापेमारी के बाद बदला था मोबाइल नंबर। यहां पर एक और बड़ी खबर, जहां प्रेम प्रकाश को लेकर यह बड़ी खबर है, जहां पूजा सिंघल के यहां छापेमारी जब हो रही थी, इसके बाद प्रेम प्रकाश ने अपना मोबाइल नंबर बदला था। प्रेम से जुड़े सभी दलालों ने अपना मोबाइल नंबर चेंज किया था। एक और बड़ी खबर झारखंड से, जहां आपको बता दें कि अधिकारी और नेताओं के नाम की जगह कोडवर्ड का इस्तेमाल किया जाता था। एक अधिकारी के मोबाइल नंबर को कबूतर नाम से सेव किया गया है। मोबाइल को बदलकर सबूत नष्ट करने की भी कोशिश की गई थी। तो एक और बड़ी खबर प्रेम प्रकाश को लेकर और पूजा सिंघल मामले में। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए रुख करते हैं अपने सहयोगी पंकज प्रसून का, जो हमारे साथ न्यूज रूम से लाइव जुड़े हुए थे। पंकज, प्रेम प्रकाश को लेकर एक और बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पता चल रहा है कि जब पूजा सिंघल के यहां छापेमारी की गई थी, उसके बाद प्रेम और उनसे जुड़े सभी दलील, दलालों ने अपना नंबर चेंज किया था।
जी खुशबू, ये बेहद दिलचस्प है। पूजा सिंघल के सीए के यहाँ जिस दिन छापेमारी हुई थी, आपको याद होगा कि उस दिन 19 करोड़ रुपए पकड़े गए थे। ये देर शाम तक चली थी छापेमारी और उसी दौरान samacharplus ने बताया भी था कि कुछ और जगहों पर, रांची में कुछ और जगहों पर हलचल चल रही है। कुछ लोगों ने जल्दी जल्दी दस्तावेज इधर उधर किए थे, लेकिन प्रेम प्रकाश के बारे में जो खबर आ रही है वो ये है कि जिस दिन सीए के यहाँ छापेमारी चल रही थी, ठीक उसी दिन इन्होंने अपना मोबाइल नंबर बदल दिया। और सिर्फ अपना मोबाइल नंबर नहीं बदला, इनके ग्रुप में या यो कहें कि जो भी लाइजनर या सेटर, इनके जो, इनको जो भी नाम दे, जो भी लोग शामिल थे उन सबों ने अपना अपना मोबाइल नंबर बदल दिया। और दूसरी महत्वपूर्ण खबर यह है कि जो मोबाइल नंबर नया लिया इन्होंने, नंबर रखा, जो भी अधिकारी हों, व्यापारी हों, नेता हों, उनका नंबर नए मोबाइल नंबर में सेव जरूर किया, लेकिन कोडवर्ड नाम से सेव किया, उनका असली नाम उसमें नहीं लिखा हुआ था। हमने samacharplus के दर्शकों को बताया कि एक अधिकारी हैं, उनका नाम को कबूतर के नाम से सेव किया गया था। एक और दूसरे हैं व्यापारी, उनका रैबिट दिया गया था नाम। तो जब विशाल चौधरी के यहाँ जब छापेमारी हुई तो हमने दर्शकों को बताया था कि एक एप्पल फ़ोन बरामद हुआ है, और उस जब एप्पल फ़ोन को खंगाला गया तो बाकी सारे नाम तो नॉर्मल दिख रहे थे, लेकिन कुछ नाम ऐसे थे जिन्हें देखकर थोड़ा शक हुआ कि ये कबूतर कौन हो सकता है, रैबिट कौन हो सकता है।
जी
और जब पता चला, जब उनका नंबर देखा तो वो नंबर एक व्यापारी का निकला। तो व्यापारी के नाम के आगे रैबिट क्यों इस्तेमाल किया गया था? और ठीक यही पैटर्न जब अगले दिन प्रेम प्रकाश के यहाँ जब छापेमारी हुई तो प्रेम प्रकाश के यहाँ भी बताया जाता है कि उनका मोबाइल नंबर मिला और उनके मोबाइल, उनका मोबाइल नंबर भी बिल्कुल नया था और उसमें भी कुछ इसी तरह के कोडवर्ड से नाम सेव थे। जो अगर विशाल चौधरी के यहाँ रैबिट नाम से एक व्यापारी का सेव था तो प्रेम प्रकाश का जो मोबाइल था उसमें कबूतर के नाम से एक अधिकारी।
जी पंकज, जिस तरीके से प्रेम प्रकाश पर दबिश करने के बाद ईडी की टीम को लगातार कई जानकारियां मिल रही है, कई अधिकारी और नेताओं के भी नाम सामने आ सकते हैं।
जी, अभी तो किसके नाम सामने आए हैं इसके बारे में जानकारी नहीं मिल सकी है, लेकिन इतना तय है कि जब प्रेम प्रकाश से पूछताछ होगी, क्योंकि रांची में लगभग सभी जानते हैं कि प्रेम प्रकाश का काम क्या था। वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग का काम करते थे, शराब शराब सिंडिकेट से उनके जुड़े हुए थे कि किसको ठेकेदारी दिलानी है, किसको कहाँ पे ठेका दिलाना है, ये सबसे। तो जाहिर है कि उनके कुछ कस्टमर जो बोल सकते हैं या फिर जो लोग उनसे उनसे अपना काम करवाने आते होंगे उनके भी नाम से होंगे, उसमें नंबर होंगे। प्रेम अगर नहीं भी होंगे तो प्रेम प्रकाश को जानकारी तो जरूर होगी कि किन किन लोगों ने अपना काम कराया और कितने कितने पैसे दिए, कहाँ ट्रांसफ़र पोस्टिंग के लिए कितने पैसे किसको मिले, ये सब जानकारियाँ तो प्रेम प्रकाश के पास होगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है क्या प्रेम प्रकाश ईडी के सामने वो सारी जान, जानकारियाँ देंगे? क्योंकि इस तरह के लोग होते हैं, they are very tough nut to crack. अब ईडी के अधिकारी लगातार पूछताछ कर रहे हैं और देखना यह है कि प्रेम प्रकाश इस पूरे जो कार्टेल सिस्टम है, जो पूरा ये कॉकस जो चल रहा था, इसे लेकर क्या कुछ खुलासे करते हैं।
जी पंकज, यहाँ पर यह खबर भी सामने आ रही थी कि प्रेम प्रकाश जो है उन्हें सरकारी गवाह जो है वो बनाया जा सकता है, इस पर क्या कुछ कहेंगे?
जी, ये भी सूत्रों के हवाले से खबर थी, क्योंकि जब कल प्रेम प्रकाश को बुलाया गया तो शुरुआत में तो जिस, जिस तरह हम देख रहे हैं ये पूरे सीरीज में शुरुआत में बहुत तन के आते हैं, टशन में रहते हैं, लेकिन ईडी का अपना तरीका है सबसे बात उगलवाने का।
जी।
तो जब प्रेम प्रकाश को ईडी ने कहा कि देखो तुम्हारे खिलाफ पर्याप्त सबूत हैं हमारे पास, तुम बच नहीं सकते हो, तुम्हारे बचने का एक ही तरीका है कि तुम हमारा सहयोग करो, जो हम सवाल पूछ रहे हैं उसका सही सही जवाब दो, क्योंकि तुम जितना सवालों को उलझाओगे तुम खुद फंसते जाओगे, किसी दूसरे का कुछ नहीं बिगड़ेगा। ईडी के एक अधिकारी जो सूत्र बताते हैं उसके अनुसार उन्होंने आश्वासन दिया कि अगर तुमने हमें सारी सच्चाई बता दी और तुम्हारी कई बातें सही निकली तो हम तुम्हें सरकारी गवाह बना देंगे और तुम्हारी सजा कम से कम हो जाएगी, तुम्हें कुछ नहीं होने देंगे हम।
जी पंकज, यहाँ जिस तरीके से पूजा सिंघल मामले को लेकर राजनीति गरमाई हुई है, उसमें लगातार हम देख रहे हैं कि निशिकांत दुबे लगातार ट्वीट कर, राज्य सरकार हो या फिर इस पूरे मामले पर ट्वीट कर बहुत बड़ी बातें कह रहे हैं, किस तरह से वो रोल निभा रहे हैं इस पूरे प्रकरण में?
जी, निशिकांत दुबे ने खुशबू आज तीन ट्वीट किए हैं सुबह से। पहले ट्वीट में जो सुबह उन्होंने ट्वीट किया किसी भार्गव का नाम लिया, हालांकि उन्होंने पूरा नाम नहीं लिया, बस अंदाज़ा लगाया जा सकता है। लेकिन रांची में एक भार्गव हैं जो चेशायर होम के ज़मीन से जुड़े हुए थे और कहा ये आरोप ये लगते रहे हैं कि वो 18 करोड़ की ज़मीन थी, इन्होंने 9 करोड़ में लिखवा लिया था। खैर वही भार्गव हैं या दूसरे भार्गव हैं इसके बारे में किसी को जानकारी नहीं है कि क्या इशारा करना चाहते हैं निशिकांत दुबे। दूसरा ट्वीट उन्होंने ये प्रेम प्रकाश को लेकर किया कि इनका जो मोबाइल नंबर मिला है उसमें कोडवर्ड है, नया मोबाइल नंबर है, नंबर बदला उन्होंने, ये सब जानकारियां दी है। और तीसरा जो ट्वीट है उन्होंने विशाल चौधरी को लेकर किया है कि विशाल चौधरी के यहाँ जो एप्पल फ़ोन मिला था उसमें भी कई बड़े अधिकारी, नेता, व्यापारियों के नाम हैं। हालांकि अभी पूरी तरह खुलासा नहीं किया है निशिकांत दुबे ने, लेकिन ये तीनों ट्वीट जो हैं वो हैं बेहद मज़ेदार और कहीं ना कहीं इशारा।
जी, यहाँ पर पंकज, जिस तरीके से पहले हम देख रहे थे कि निशिकांत दुबे लगातार ट्वीट के माध्यम से हमलावर हो रहे थे, अब बाबूलाल भी इसे काफी ज्यादा ते, तेजी से बढ़ा रहे हैं और देख रहे हैं कि लगातार वो भी ट्वीट कर रहे हैं। आज ही उन्होंने तीन ट्वीट किया है और हेमंत सरकार को घेरा है।
जी बिल्कुल, दो ही नेता हैं विपक्ष के, बाबूलाल मरांडी और निशिकांत दुबे। लगभग हर दिन इनका ट्वीट आता है और जो भी ईडी की कार्रवाई या भ्रष्टाचार के खिलाफ जो मुहिम चल रही है प्रवर्तन निदेशालय की, इसे लेकर वो हर दिन एक दिलचस्प ट्वीट करते हैं और आक्रामक हैं ये दोनों नेता, चाहे निशिकांत दुबे की बात करें या बाबूलाल मरांडी की बात करें तो ये बेहद आक्रामक दिख रहे हैं। वो हेमंत सोरेन पर हमले करते हैं, वो बताते हैं कि ईडी की जांच में क्या कुछ खुलासा हो, हो, हो रहा है। और कई पत्रकार, मैं आपको बता दूं, कई पत्रकार आजकल निशिकांत दुबे और बाबूलाल मरांडी को जरूर फॉलो करते हैं। सुबह सुबह उठकर देखते जरूर हैं कि उन्होंने आज के ट्वीट में क्या कुछ कहा।
जी पंकज, लगातार जिस तरीके से ईडी छापेमारी कर रही थी, बीते दिन हमने देखा था कि पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और पश्चिमी सिंहभूम के डीएमओ को भी बुलाया गया था और उनसे भी पूछताछ की गई थी। उनसे क्या कुछ जानकारियां मिल पाई है, सूत्रों के हवाले से कोई खबर?
जी देखिए खुशबू, दो ऐसे इलाके हैं झारखंड में, संथाल परगना और कोल्हान, जहां से बड़े पैमाने पर अवैध खनन की शिकायत आ रही थी।
जी।
तीसरा इलाका कोयलांचल भी है, हो सकता है कि धनबाद या आसपास के भी किसी माइनिंग ऑफिसर को बुलाया जाए भविष्य में, हम नहीं जानते। लेकिन संथाल परगना और कोल्हान यहाँ से लगातार शिकायतें आ रही थी। और दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है, ये जो संथाल और कोल्हान है, वहाँ के जो कुछ डीएमओ हैं वो लंबे अरसे से अपने पद पर बने हुए थे। जैसे मैं उदाहरण बता दूं कि अगर उनका ट्रांसफर भी हुआ तो सरायकेला के जो डीएमओ थे उनका ट्रांसफर हो गया, हो जाता है जमशेदपुर में, तो आसपास उसी इलाके में ये बने हुए थे। और ये आरोप लगता रहा है कि इन्होंने एक कॉकस तैयार कर लिया था और जो जो सत्ताधारी लोग हैं या जो ताकतवर लोग हैं उनके साथ इन लोगों के रिश्ते बड़े अच्छे थे। कौन सा ट्रक कब निकलेगा, कहाँ कितनी लोडिंग अपलोडिंग होगी, ओवरलोडेड ट्रक की जो शिकायत आ रही थी, आरोप ये लगता रहा है कि ये डीएम इन सब मामलों को लेकर आंखें मूंदे रहते थे। उदाहरण के लिए मैं बता दूं कि आपको याद होगा कि
जी, यहाँ पर एक और एक और तस्वीर सामने आई थी जहां हमने देखा था कि साहिबगंज के डीएमओ से ईडी कार्यालय में पूछताछ चल रही थी और उसी बीच साहिबगंज की जब तस्वीरें हमने देखी तो वहां पर अवैध बालू उत्खनन चल रहा था।
बिल्कुल साहेबगंज के जब डीएमओ आए, वहाँ पे विभूति कुमार हैं वो, तो उनसे एक सवाल पूछा गया कि आपको याद होगा कि साहेबगंज के गंगा नदी में एक नाव पलटी थी जिसमें ओवरलोडेड ट्रक थे। अब जब पूछा गया उन्होंने कि ये जो ओवरलोडेड ट्रक थे किस किस के नाम से बुक थे, आपने क्या कार्रवाई की, क्या आपको पहले जानकारी नहीं थी? विभूति कुमार से यह भी पूछा गया था कि जब से आपका कार्यकाल शुरू हुआ है और आज तक आपने कितने अवैध ओवरलोडेड ट्रकों के खिलाफ कार्रवाई की।
कितनी शिकायतें आपको प्राप्त हुई, आपने जांच के दौरान क्या कुछ पाया। तो इस तरह कई सवाल हैं जो ईडी हर जो किसी भी अधिकारी को बुलाती है तो एक क्वेश्चनायर तैयार रहता है और कई बार हमने देखा है कि उसी क्वेश्चनायर में कुछ अधिकारी उलझ जाते हैं और वहीं से ये सत्य जो हो धीरे धीरे निकलना शुरू होता है।
जी पंकज, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि ईडी की कार्रवाई लगातार जारी है, वहीं दूसरी तरफ अब भी अवैध उत्खनन जो है वो रुक नहीं रहा है। दुमका में आज ही सैंतीस या पैंतीस ट्रक जो है वो पकड़ाए हैं।
जी बिल्कुल, अवैध उत्खनन रुक नहीं रहा है, लेकिन एक बात और है कि जब से ईडी की कार्रवाई शुरू हुई है सख्ती बढ़ी है प्रशासन की। ये जो पकड़ने पकड़ाने का सिलसिला है ये अब शुरू हुआ है। ईडी की कार्रवाई के पहले हम लोग लगातार रिपोर्टिंग करते रहे हैं। जैसे हमने साहेबगंज और पाकुड़ जिले के बारे में भी रिपोर्टिंग की थी, लगभग 100-200 ट्रक वहां से निकलते हैं। हमने धनबाद के बारे में बताया था कि कैसे वहां कोयले का अवैध उत्खनन हो रहा है, लेकिन उस वक्त कार्रवाई नहीं होती थी। और जब से प्रवर्तन निदेशालय रेस हुई है या यूँ कहे कि इस सिलसिले में उन्होंने अपनी जाँच शुरू की है, हम अचानक देख रहे हैं कि ज़मीन पर सख्ती बढ़ी है, अधिकारी भी अलर्ट हो गए हैं, अगर ओवरलोडेड ट्रक पकड़ने की भी सूचना आ रही है, बालू भरे ट्रक पकड़े जा रहे हैं, अवैध कोयला।
पंकज, आखिरी सवाल, और किन किन लोगों के नाम जो है सामने आ सकते हैं?
जी देखिए, अभी जो जैसे जैसे क्लू मिल रहा है ईडी को, वैसे वैसे अधिकारियों के और जो जो सेटर है, लाइजनर है, उनके यहाँ जो आरोपी है उनके यहाँ छापेमारी भी हो रही है और जैसे ही कोई क्लू मिलता है उनको बुलाया भी जाता है पूछताछ के लिए। ईडी फूंक फूंक कर कदम रख रही है धीरे धीरे, लेकिन एक बात तय है कि ईडी को हर दिन कुछ न कुछ नई जानकारी मिल रही है और उसी जानकारी के आधार पर वो अपना अगला कदम तय करती है।
जी बहुत बहुत शुक्रिया पंकज तमाम जानकारियों के लिए। तो एक बार फिर से बता दें कि प्रेम प्रकाश को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां पूजा सिंघल के घर छापेमारी के बाद प्रेम प्रकाश और उनके दलालों ने अपना मोबाइल नंबर चेंज किया था और उसके बाद अधिकारियों और नेताओं के नाम के जगह कोडवर्ड का इस्तेमाल किया था।